नमस्कार, जय भवानी दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से आपके अपने YouTube channel Ambition classes दो हज़ार उन्नीस में। तो दोस्तों, जैसा कि हम अलग अलग topics पर डिस्कस कर रहे हैं, तो आज भी दोस्तों हम लेके आए हैं एक अलग टॉपिक, क्लास टेन से ही होगा टॉपिक, और टेन से टॉपिक रहने वाला है structure of soap molecule. Structure of soap molecule of soap molecule. दोस्तों बहुत अच्छा टॉपिक रहने वाला है, बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है, तो प्लीज़ बने रहिएगा हमारे साथ वीडियो के लास्ट तक और कुछ भी स्किप ना कीजिए, नहीं तो इसमें बहुत कुछ मिस हो जाएगा। ओके दोस्तों, तो दोस्तों ये वाला स्ट्रक्चर क्या होता है कि ये पार्ट हमारा बोर्ड के लिए भी इंपॉर्टेंट होता है। तो दोस्तों बिना देर किए, बिना डिले किए स्टार्ट करते हैं हम आज का अपना टॉपिक्स। पहले बात करेंगे दोस्तों स्ट्रक्चर की। सोप स्ट्रक्चर एक्चुअली में होता क्या है? तो सोप स्ट्रक्चर क्या होता है कि इसमें दो पार्ट होते हैं। soap molecule में क्या होते हैं, दो पार्ट होते हैं। एक तो लॉन्ग हाइड्रोकार्बन पार्ट होता है, सेकंड होता है शॉर्ट पार्ट होता है, वो होता है आयोनिक पार्ट। तो बात करते हैं क्या कि a soap molecule a soap molecule is made up of is made up of two parts two parts R as R as a long a long hydrocarbon a long hydrocarbon part and a short ionic part। जैसा कि हमने दोस्तों अभी बोला है आयोनिक पार्ट, इसमें दो पार्ट होते हैं। क्या होते हैं, एक तो होता है क्या लॉन्ग हाइड्रोकार्बन पार्ट होता है, सेकंड पार्ट होता है इसमें शॉर्ट आयोनिक पार्ट। बात करते हैं, it is also known as it is also और we can say the soap structure also known as the soap structure the soap structures structure is also known as what, known as क्या कहते हैं दोस्तों इसको, टेडपोल स्ट्रक्चर भी कहते हैं, टेडपोल स्ट्रक्चर भी कहा जाता है इसको। क्या भी कहते हैं, स्ट्रक्चर क्या बोलते हैं इसको, टेडपोल स्ट्रक्चर भी कहा जाता है। लाइक this बात करते हैं, टेडपोल इस टाइप से होता है, इस टाइप से आके ना, इस टाइप से यहाँ पर क्या हो, गोल गोल गोल, ये माउथ हो गया, ये टेडपोल के जैसे दिखता है। कैसे दिखता है दोस्तों, ये टेडपोल के जैसे दिखता है। This one is the what, ionic part, ionic part. और दोस्तों ये है इस टाइप से बना हुआ है, ये दोस्तों हमारा क्या हो गया, this one is the hydrocarbon part, hydrocarbon part. तो सोप स्ट्रक्चर ये होता है, यही स्ट्रक्चर क्या है, सोप स्ट्रक्चर है। तो बात करते हैं इसमें ये छोटा पार्ट क्या होता है, आयोनिक पार्ट होता है, और ये लॉन्ग चेन ये होती है वो क्या होती है, हाइड्रोकार्बन पार्ट होता है। ओके, किसे क्या भी बोलते हैं, इसे टेडपोल स्ट्रक्चर बोलते हैं, because it's look like the tadpole. Next one, the long The long hydrocarbon part, the long hydrocarbon part is dissolved in, it dissolved in oil, oil or grease, whereas whereas the ionic part, the ionic part is dissolved in water, it dissolved in water. तो दोस्तों इनमें थोड़ा सा डिफरेंस ये होता है कि इसमें ये वाला हाइड्रोकार्बन पार्ट ही होता है वो तो किसमें ऑयल में डिसॉल्व होता है, जबकि ये वाला पार्ट किसमें डिसॉल्व होता है, वाटर में डिसॉल्व होता है। ओके, और इन दोनों के किससे, दोनों के ही सहयोग से, दोनों के ही कॉपरेशन से क्या होता है, किसी भी डर्टी क्लॉथ से डर्ट रिमूव हो जाती है, ऑयल रिमूव हो जाता है, ग्रीस रिमूव हो जाती है। तो दोस्तों बात करते हैं, इससे सिंपल सी बात है, क्या बात करें, soap molecule क्या होता है, दो पार्ट होते हैं, first one is the hydrocarbon part, second one is the short ionic part. ये शॉर्ट होता है। सोप मॉलिक्यूल्स को टैडपोल स्ट्रक्चर, टैडपोल स्ट्रक्चर भी कहते हैं, टैडपोल स्ट्रक्चर भी कहते हैं, क्योंकि because it look like the tadpole. Okay, this one, this part hydrocarbon part dissolve in oil और ग्रीस और dirt, and this one is dissolve in the water. तो दोस्तों ये छोटी सी चीज़ किसके बारे में है, soap molecule के बारे में है। अब बात करेंगे हम इसी से रिलेटेड एक होती है मिसेल के बारे में। Micelle kya hota h, चाहो तो पहले दोस्तों आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। तो दोस्तों साथ में चैनल को शेयर सब्सक्राइब भी करते रहिएगा, क्योंकि दोस्तों आपकी तरफ से बिल्कुल भी अच्छा रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा है। अगर दोस्तों कुछ भी समझ में नहीं आ रहा तो आप कमेंट बॉक्स में लिखिए ना, कोशिश करेंगे आप उसको शॉर्ट आउट करने की, उस प्रॉब्लम को शॉर्ट आउट करने की ना। अगर समझ में आ रहा है दोस्तों, बिल्कुल ट्रूली अगर फिफ्टी परसेंट भी समझ में आ रहा है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। ओके दोस्तों, बात करते हैं आगे मिसेल की। मिसेल आता है, एक छोटा सा पार्ट होता है मिसेल। मिसेल एक्चुअली में होता क्या है, ये तो हमारा क्या था, soap molecule, सोप का स्ट्रक्चर था। बात करते हैं मिसेल की। मिसेल एक्चुअली Micelle क्या होता है, एक स्ट्रक्चरल क्या होता है, एक स्फेरिकल स्ट्रक्चर होता है। Is it clear? एक एग्रीगेट, स्फेरिकल एग्रीगेट होता है किसका, soap molecule का। ओके, जब किसी भी सोप को when any soap when any soap dissolve in water then this structure will form, and this structure helps to trap the grease or the dirt from the dirty clothes. Is it clear? तो बात करते हैं micelle. The spherical structure, the spherical structure, okay, the spherical structure of a soap molecule, of a soap molecule, what soap molecule in a in soap solution, in soap solution in water, soap solution in water known as what? Micelle, M I C E L L E, micelle. Is it clear? It helps it helps to trap it helps to trap the dirt or grease or oil from the dirty clothes, from the dirty clothes. It is formed it is formed only in it is formed only in aqueous solution, only in aqueous solution of soap, aqueous solution of soap. ये सिर्फ दोस्तों बात आती है, छोटी सी इंफॉर्मेशन है किसके बारे में, मिसिल के बारे में। Micelle kya hota h, चलिए हम बना भी देते हैं यहाँ पर। ओके दोस्तों, ये क्या है हमारा, ये स्ट्रक्चर है, स्फेरिकल स्ट्रक्चर होता है ये। This one is the N A plus, N A plus, N A plus, N A plus, N A plus. Because क्यों एन ए क्यों लिख रहे हैं, दूसरा क्यों नहीं लिखे, क्योंकि एन ए प्लस इसलिए लिख रहे हैं क्योंकि ये क्या होता है, सोडियम सॉल्ट होता है। हमने बताया था पहली क्लास में कि सोप क्या होता है, sodium salt of long chain of carboxylic acid. तो सोडियम सॉल्ट होता है, then we that's why we are using what, N A. तो बाहर की ओर क्या हो गया दोस्तों, आयोनिक पार्ट हो गया। इसके बाहर की ओर क्या है, आयोनिक पार्ट है। जबकि ये क्या है, ये वाला पार्ट कौन सा है, इसका चेन वाला स्ट्रक्चर, ये है hydrocarbon part. This one is the what, ionic part, ionic part. और this one is what, ये स्ट्रक्चर क्या है, this one is the hydrocarbon part, hydrocarbon part. Okay, तो बात करते हैं, अभी हमने कहा था कि ये क्या काम करता है, ये वाला पीछे बताया था स्ट्रक्चर में, ये हाइड्रोकार्बन पार्ट किससे जुड़ा होता है, ग्रीस से जुड़ा होता है। This one is what, अगर इसको बात की जाए, this one is the dirt, D I R T, dirt, ये डर्ट है, गंदगी है, कोई रिमूव ग्रीस लगा हुआ है, कोई ऑयल लगा हुआ है, तो you can use oil drop also, oil oil drop on cloth, cloth के ऊपर डर्टी क्या ऑयल ड्रॉप्स है। जैसे ऑयल ड्रॉप होगी, ये कौन पार्ट इसका अंदर की तरफ कौन पार्ट रहेगा, इससे अटैच कौन रहेगा, हाइड्रोकार्बन पार्ट होता है, because hydrocarbon part is dissolve in water, sorry in dissolve in grease और ऑयल।
तो हाइड्रोकार्बन पार्ट इसके साथ अटैच्ड हो जाएगा, इसके साथ जुड़ जाएगा, जबकि आयोनिक पार्ट बाहर की ओर रहेगा। ओके, तो इससे क्या हो जाएगा, जैसे ही हम क्या करें, डर्टी क्लोथ्स को किस में डालेंगे, पानी में डालते हैं। किस पानी में, किस वाटर में, those water have water have soap dissolve in it, जिसमें सोप घुला हुआ है या डिटर्जेंट घुला हुआ उसमें हम डालते हैं गंदा क्लोथ, तो तभी ये मिसेल बन जाता है, ये स्ट्रक्चर बन जाता है, तभी क्या बनेगा, मिसेल बन जाएगा। और ऐसे बनेगा कि उसके अंदर की ओर तो क्या रहेगा, अंदर की डर्ट की ओर तो क्या रहने वाला, हाइड्रोकार्बन पार्ट, और बाहर की ओर आयनिक पार्ट रहता है। जैसे ये इस पर अटैक करेगा तो अभी मिलेगा it helps to trap the dirty. ये क्या करेगा, ये किसको, डर्ट को हेल्प क्या करेगा, ट्रैप करने में हेल्प करता है, गंदे कपड़ों से निकालने में हेल्प करेगा। ओके, जब ये निकल जाएगा तो उसके बाद ये आयोनिक पार्ट क्या होगा, वाटर के हेल्प से इसको रिमूव कर देता है। ओके, तो देख लेते हैं एक बार और इसका मिसल क्या होता है। स्फेरिकल स्ट्रक्चर होता है। सोप सॉल्यूशन में, जब सोप सॉल्यूशन में वाटर के अंदर वाटर के अंदर सोप को घोलते हैं, सोप सॉल्यूशन बनेगा, तो उसमें स्फेरिकल स्ट्रक्चर होता है, जिसे हम क्या बोलते हैं, micelle. This one is what, micelle. ये क्या काम करता है, डर्टी क्लोथ से, ग्रीस वाले कपड़ों से या ऑयल वाले कपड़ों से किसको रिमूव करने में, ट्रैप किसको, डर्ट को रिमूव करने में डर्टी क्लोथ से हेल्प करता है। और it is formed only in aqueous solution, सिर्फ एक्वस सॉल्यूशन में ही बनता है, किसी दूसरे ऑर्गेनिक सॉल्वेंट में नहीं बनता, यानी कि किसी दूसरे कंपाउंड में, ऑयल में बन जाएगा नहीं, ऑयल के अंदर नहीं बनेगा, किसी कार्बन डाइसल्फाइड में नहीं बनेगा, ये सिर्फ किसमें, वाटर के अंदर बन जाता है। तो दोस्तों I hope कि समझ में आया होगा, चाहो तो आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो। ओके दोस्तों, I hope कि समझ में आया होगा, अच्छा लगा होगा। दोस्तों अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और शेयर और लाइक ज़रूर कीजिएगा, और अपने दोस्तों में भी शेयर कीजिएगा। और नहीं आ रहा है कुछ भी डाउट इसमें हो रहा है तो प्लीज़ आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखना ना भूलें। कोशिश करेंगे कि आपकी प्रॉब्लम को जल्दी से सॉर्ट आउट किया जाए। ओके दोस्तों, मिलते हैं अगली क्लास में एक नए टॉपिक के साथ, एक नई एनर्जी के साथ। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद।